फेलो दियर स्टूडिंस आज के इस वीडियो में हम नॉर्थ अमेरिका के वेजिटेशन और सॉयल के बारे में डिस्कूस करेंगे हम जानेंगे कि जो उतरी अमेरिका है उसमें वनस्पती जो किस प्रकार की है और मिट्टियां कौन-कौन सी उतरी अमेरिका में आई जाती है तो इस क्रव में सबसे पहले हम लेते हैं नॉर्थ अमेरिका की प्राकरतिक वनस्पती को कि किस प्रकार की प्राकरतिक वनस्पती इस नॉर्थ अमेरिकन जो कॉंटिनिंट है उसमें हमें देखने को मिलती है देखे महात्वी जो नौर्थ अमेरिका कॉंटिनेंट है नौर्थ अमेरिका की प्राकृतिक बनस्पती का जो निर्धारक तत्व है वो जलवायू है और देखा जाए तो हर शेत्र की बनस्पती का जो निर्धारक तत्व क्लाइमेट ही होता है जलवायू होता है उसी प्रकार की प्राकरतिक वनस्पती उस शेत्र में पाई जाती है और जलवायू की विविद्धा की अनुरूप ही प्राकरतिक वनस्पती में हमें विविद्धा देखने को मिलती है उत्तरी अमेरिका की हम बात कर रहे हैं तो उत्तरी अमेरिका की जो natural vegetation है वो काफी varied है क्योंकि continent में बहुत जलवायू है उस पहादवीब की वहाँ काफी वित्ता हमें देखने को मिलती है कुछ शेत्रों में तो permanent वहाँ पे बरफ जमी रहती है इसलिए जन शेत्रों में बरफ जमी रहती है वहाँ की प्राकरतिक वनस्पती और जो interior lands है वहाँ की प्राकरतिक वनस्पती में हमें काफी difference देखने को मिलता है तो दिखें सबसे पहला जो प्राकृतिक वनस्पती का हमिल लेते हैं वो है तुन्डरा वनस्पती जी जो तुन्डरा ट्राइप का climate है ये बेसिकलि इस प्रकारणा climate है तुन्डरा वनस्पती उसी तुन्डरा ट्राइप के climate में पाई जाती है जहां पर 9 months totally frozen conditions रहती है सरदिया नौ मैने चलती है वहाँ पर और किवल 3 months ही वहाँ पर थोड़ी summer's का time आता है तो कनाडा का उत्तरी शेत्र, Greenland, Alaska वाला जो भाग है वहाँ हमें Tundra type of climate का विस्तार देखने को मिलता है या हम कह सकते हैं कि कनाडा के उत्तरी शेत्र में, Greenland में और Alaska में Tundra climate पाया जाता है और इस climate नौमली देखा जातो 9 months वर्ष भर मान लिजा हिमाच्छादन यहाँ पर रहता है गर्मिया बहुत शॉर्ट होती है इस type के climate में और यहाँ पर केवल गर्मिया में जिन शेत्रों में बरफ बिगलती है वहाँ हमें वनस्पती के रूप में लिचन, काई, छोटी जाडियां, डंडेलियन्स, आदी देखने को मिलते हैं और वैसे देखा जाए तो यह जो टुंड्रा क्लाइमेटिक रीजिन है वनस्पती विहीन शेत्र कहलाता है तो यह टुंड्रा जी रीजिन जहाँ पर टुंड्रा क्लाइमेट पाए जाएगा, वहाँ पर किस प्रकार के वनस्पती नौर्थ अमेरिका में पाई जाती है यह रूप से जो वनसपती देखने को मिलती है वो है लिचन और काई और छोटी-छोटी जहाडियां डेंडेलियन्स आदी के पौधे हमें देखने को मिलते हैं और केवल थ्री मंज्स यह वनसपती रहती है फृर जब विन्टर्स में वापस बरफपारी होती है तो यह वनसप या टेगा वन जैनि जिसे हम कह सकते हैं नहटन कॉनिफरेस्ट फ़ॉयस्ट और टीगा फोरीस्ट वाला जो भाग है यह तुंडरा प्रदेश के दकषण में है यहां बोरेल या टेगा कोणधारी वन हमें देखने को मिलते हैं इसका अधिकान शेत्र कनाड़ा में स्थित है इन वनों में रेड तथा वाइट पाइन फर प्रमुकता से देखने को मिलता है हमें इस पूरा बोरेल और जो क्लाइमेटिक रीजन है कॉनिफरेस पौरसवला महां पर हमें रेड या वाइट पैन जो पेड है उसका वो देखने को मिलता है प्रशान्त महासागर के 30 शेत्रों अलास्का, प्रिटिश कोलंबिया तथा उत्तरी संयुक राज्य के 30 शेत्र में घणे कौनधारी वन हमें देखने को मिलते हैं इन में फर, सिडर, हेलमाक, वरक्ष अधिक मिलते हैं सियरा नवेदा में एक विशाल रक्ष पाया जाता है स्क्वेस जिन्हें उसकी लंबी आयू और सुन्दर्टा के लिए सरक्षित किया जाता है सियरा नवेदा वाले शेत्र में तो ये जो कॉंधारी वन शेत्र है, टैगा वन शेत्र है, ये हमें किन-किन शेत्रों में मिला, अधिकांश्त है कनाडा, उसके बाद प्रशांत महासागर के तटिय शेत्रों में हमें कॉंधारी वन देखने को मिलते हैं, टैगा वरस देखने को मिलते हैं, जिसमें अलास्का, ब्रिटिश कोलंबिया, सयंगत राज्या अमेरिगा की तटिय प्रदेश और उसके बाद जो सियरा नवेडा वाला शीतर है वहाँ पर मैप के अंदर भी हम इसको देख सकते हैं देखे जो टुंडरा जो फॉरस्ट रीजिन है यह वाला जो कलर है यह तुंडरा फॉरस्ट सरी यह जो रीजिन है यह पूरा ओरेंज रीजिन टुंडरा टाइप आफ फॉरस्ट से आ गया जहां नाइन मंस विंटर्स रहती हैं और तीन मंस महने जब गर्मिया आती हैं तो काई, लाइचेंस, फर, डेंडेलियन्स यह वाले हमें चोटे पौधे और जहाड़ियां देखने को मिलती हैं उसके बाद जो हमारा दूसरा रीजिन है वो बोरेल फॉरस्ट वाला और यह वाला जो शेत्र है यह बोरेल फॉरस्ट का रीजिन आ गया तो यह सारे हमें यहाँ पर देखने को मिलता है तीसरा जो वेजिटेशन रीजिन है वो है चितोष्ण वन टैंपरेट फॉरस्ट देखे चितोष्ण वन प्रदेश दक्षिन पूर्वी कनाडा और उत्तर पूर्वी संहिक राज अमेरिका में विस्तृत हैं इनमें कठोर पत्ज़डवाले वन जिसमें बीच, ब्रिच, मैपल, ओक, स्यूस, पाइन और हैलमाक विशीश रूप से पाए जाते हैं इनका एक अन्य प्रकार का ऊशन शितोष्ण वन भी है यानि वाम टेंपरेट फॉरस्ट भी यहाँ पाए जाते हैं जिन्हें दक्षणी कठोर लकडी वन भी कहते हैं यह मुख्यता अपलेशन के परवति धालों पर मिलते हैं इनमें ओक व्रक्ष की प्रधानता है इसके अलावा चेस्टनट व्रक्ष भी अधिकता से यहाँ पर मिलता है तो शितोष न जो फॉरस्ट है टेंपरीट फॉरस्ट वाला रिजिन है उसके अंदर ही एक स्मॉल पॉकेट हमें वाम टेंपरीट फॉरस्ट की भी देखने को मिलती है और यह टेंपरीट फॉरस्ट रिजिन स्पेशली दक्षण पूरवी कठाड़ा और उत्तर पूरवी स्पेशली राजय अमेरिका में हमें देखने को मिलता है यहाँ अब कुछ पतजड के वन भी पाये जाते हैं जिन में ब्रिच, मैपल, ओक, स्प्रूस, पाइन, हेलमाक, आदी परक्ष हमें देखने को मुक्य रूप से मिलते हैं अगला वनस्पति प्रदेश है दक्षन पूर्वी पाइन एवं दल्दली वन यानि साउथ इस्टन पाइन एड स्वेम फोरस्ट स्वेम्त राजय अमेरिका के दक्षन पूर्वी प्रदेश में जहां कठोर, ग्रीश्म और हलकी शीत रूतु होती है वहाँ ये वन पाए जाते हैं इनमें चौड़ी पत्ती वाले पाइन के व्रक्षों की प्रदानता होती है और दल्दली वनों की प्रकरती बाकी वनों से काफी भिन होती है तो ये जो दक्षन पूर्वी पाइन और दल्दली वन जो है ये सयुग राज अमेरिका के दक्षिन पूर्वी प्रदेशों में हमें देखने को मिलते हैं उसके बाद अगला जो forest region है वो है ocean other one यानि tropical wet forest देखे Mexico तता मध्य अमेरिका में ocean other second one हमें देखने को मिलते हैं यानि अगर पूछा जाए कि tropical wet forest कहां मिलते हैं तो मेक्सिको और मध्य अमेरिका में हमें tropical wet forest मिलते हैं क्योंकि यहाँ वर्षा बहुत जादा होती है जहाँ कम वर्षा है वहाँ यह जो रक्ष है tropical wet forest के जो पीड़ है हमें चित्रे हुए रूप में डेखने को मिलते हैं अब देखे अब मैप के अंडर अगर हम देखें जो शितोषन टंपरिट forest वाला area है ये वाला पूरा जो area है पूरा वाला एरिया और यहाँ यह जो एरिया है ये पूरा वॉर्प टंपरिशन वाला area है तो सारा का सारा जो portion है वो अमेरिका नॉर्थ अमेरिका जो USA वाला portion है USA के Eastern पार्ट में ये दौना प्रकार के वर्शेत्र हमें देखने को बिलते हैं उसके बाद जो अपनी बात आई थी ऊशन जो स्वैम फॉरस्ट वाला एरिया है तो देखे स्वैम फॉरस्ट वाला जो एरिया है वो भी नॉर्थ अमेरिका के दक्षिनपूर की भागों में है इस्पेशली जो कोस्टल रिजिन्स हैं जो टाइड्स वगरा बहुत आती हैं यहां पर हमें ये स्वैम फॉरस्ट देखने को मिलते हैं फिर ऊशन आद्र सगन वन की हम बात करें तो मेक्सिको और मध्य अमेरिका का जो बार्ट है वहां हमें ये चित्रेवे रूप में ओप भुमद्य सागरिय वनसपती देखिए भुमद्य सागरिय वनसपती को हम मेडिटरेनिन फॉरस्ट भी कहते हैं और ये विशेश रूप से ये वनसपती वैसे दिखा जाए तो भुमद्य सागर के आस-पास के शेत्रों में पाई जाती है लेकिन नौर्थ अमेरिकन कॉंटि प्लाइमेटिक कंडिक्शन है वो पाई जाती है विशेश रूप से भूमद सागर वनस्पती हमें कैलिफोर्निया वाले पार्ट में देखने को मिलती है और यहां पर क्यूंकि कैलिफोर्निया में भूमद सागर वनस्पती देखने को मिलती है यह शुष्कता सेहन करने की शम अगर या वनस्पती को और इसमें सदाबाहर रक्ष भी पाये जाते हैं जाडिया भी है उसके बाद ओक के रक्ष मी हैं चेरी भी हैं सुमक के रक्ष मी हैं यह सब हमें प्रदानता से यहां पर देखने को मिलते हैं तो मेडिटरीनिन फॉरस्ट का अगर हम मैप के अंदर के प्रेशली केलिफोर्निया का जो पार्ट है वह वाला उसके बाद आता है प्रेयरी वनस्पती देखे प्रेयरी जो है वो ग्रासलेंड है जिनने हम टेम्परेड ग्रासलेंड भी कहते हैं और इस रिजन के अंदर कुछ फॉरस्ट ट्रीज में हमें देखने को मिलते हैं प के लोकेशन अवस्तिती क्या है तो वो रौकी परवत था कूंधारी वनों के मध्यस्तित है मध्य कनड़ा और संव्त राजय में शितोष्न घास के मैदान है जिनने प्रेयरी के नाम से जाना जाता है इनमें लंबी घास के शेत्र में पजजड़ वाले व्रक्ष भी हमें द देखने को मिलता है तो इस प्रेयरी जो वेजिटेशन है इसमें भी दो प्रकार के एरियाद है एक तो लंबी घास वाले शेत्र चोटी घास वाले शेत्र में हमें व्रक्ष अधिक देखने को नहीं मिलेंगे लेकिन जहां लंबी घास वाले शेत्र पाये जाते हैं प्रेयर अग्रिकल्चर के लिए भी काफी यूज होता है अगला जो वेजिटेशन रिजिन है वो है मरुस्थली एवं अर्ध शुष्क मरुस्थली वनस्पती यानि डेजर्ट और एन सेमी डेजर्ट वेजिटेशन सेंकर राज्य के तक्षण पश्ची में विशेश कर कोलर एडो शे वनस्पती विहीन शेत्र है यानि कुछ इस्पैशली जो दक्षिन पश्ची में कोलरेडो का शेत्र है वहां पर हमें कुछ वनस्पती देखने को मिलती है लेकिन चाहां एंटिरियर पार्ट में जो पूरी तरह ड़ेजर्ट weer के रिया है वहां हमें वंस्पती नहीं देखने को मिलती है और वनस्पती जो मरुस्थल की जो वनस्पती है वो हमें जीरोफाइट वेजिटेशन है ये हम सब जानते हैं उसों जीरोफाइट वेजिटेशन या मरुद भिद प्रकार के वनस्पती कहते हैं और इसमें विशेश रूप से लंबी जड़ वाले प को मिलता है कनाडा के कोंधारी वन और संवत राज्य के कैलिफोनिया के रोज रेड़ वुड है तो विशेश रूप से जो वनस्पतिया हैं हमने आठ प्रकार की वनस्पति डिस्कस की और वैसे देखा जाए शॉट में अगर हम कहें तो यहां की जो कनाडा का जो कोंधारी वन है और संवत राज अमेरिका में कैलिफोनिया के रेड़ वुड फॉरेस्ट है और कौंधारी वे पतजण वन है यूएसे के वो विशेश रूप से यहां की जो वुड है वो बहुत जादा अच्छी है चलिके अब हम बात करते हैं नॉर्थ अमेरिका की सॉयल की मिटियों की किस प्रकार की मिटियां वहां पाई जाती है देखिए नॉर्थ अमेरिका में विशेश रूप से टुंडरा सॉयल पॉर्जॉल सॉयल प्रेरी सॉयल और पेड़कल सॉयल पाई जाती है तो इस चार प्रकार की मिटियां जो है वो प्रमुक रूप से नॉर्थ अमेरिका में पाई जाती है सबसे पहले हम बात करते हैं टुन्डरा प्रकार की सॉयल की तुन्डरा म्रदा की देखे नियुन्तम तापमा तथा हिम मंडे धरातल के कारण यहां म्रदा का विकास नहीं हो पाया है अधिकांश उत्तरी कनाडा स्थाई बर्फ का जमा का शेत्र है पर्मा फ्रोस्ट कंडिशन में रहता है जहां म्रदा बर्फ के नीचे शैल के रूप में हमें देखने को मिलती है दूसरे शब्तों में हम कहें ते टुन्डरा म्रदा है यह बहुत कम विकसित है और जो टुन्डरा शेत्र है वो ब्रदा रहित शेत्र है क्योंकि वर्ष के 9 महने जो है अधिकांशत है यहाँ पर बर्फ जमी रहती है पूरी परवाम फ्रोस्ट कंडिशन में हमें सॉयल यहाँ पर पाए जाती है विशेश रूप से जो उत्तरी कनाडा का जो भाग है उसमें और यह डेवलप सॉयल नहीं है टुंडरा सॉयल बिल्कुल डेवलप सॉयल नहीं है और हाड रॉक के रूप में और उपर बर्फ जमी हुई हमें देखने को मिलती है उसके बाद आता है पॉट्जॉल सौइल देखे इसके अंतरकत पॉट्जॉल, भूरी पॉट्जॉल और स्लेटी भूरी पॉट्जॉल मृदा समलित है साथ ही लाल तथा पीली मृदा भी इसी शीत्र में हमें देखने को मिलती है इसका जो विस्तार है मैकेंजी घाटी से उत्तरी कनाड़ा तक है इस मृदा में उपजावपन कम होता है भूरी पॉट्जॉल मृदा केनेडियन शील्ड से सेंट लॉरेंस के मुहाने तक है यह भी अनुपजाव होती है स्लेटी पूरी मृदा सेंट राचे के दक्षन पूर्वी शेत्र में हमें विस्तरत है देखने को मिलती है यह लाल तदा पीली मृदा के नाम से भी जाने जाती है तो स्लेटी जो पूरी मृदा है वो विशेश रूप से सहीं फिराज अमेरिका के दक्षन पूर्वी शेत्र में हमें देखने को मिलती है या आपको ध्यान रखना है और इसे हम रेड और येलो सॉयल भी कहते हैं कपास की पेटी में ये फिली प्रकार की होती है या जहां पर कॉटन बैल्ट है नौर्थ अमेरिका में यूएसे में वहां पर कॉटन बैल्ट वाला एरिया में ये जो पॉट्जॉल मृदा है ये यलो कलर में हमें देखने को मिलती है वहीं अगर हम अपलेशन शेत्र की बात क के point of view से इस potzol soil को अम आती हैं बात प्रेरी soil की देखिए इसमें प्रेरी soil जो है इसमें जो भी ये potzol soil है उसकी सारी specialities इस प्रेरी soil में पाई जाती हैं वैसे देखा जाए तो प्रेरी म्रदा एक मिशृत प्रकार की म्रदा है ये गहास के आवरण के नीचे विक्सित हुई है अधैस में जैव तत्व हमें अधिक देखने को मिलते हैं उत्तर में कॉर्ण पीटी और दक्षिन में कपास पीटी में भी इसी प्रकार की हमें ब्रदा देखने को मिलती है अब देखे यूएसे और कनडा के जो कॉर्ण बेल्ट है और जो कपास पीटी है वहाँ ही प्रेरी रीजिन में घास जादा होती तो घास के निचे विक्सित होने कारण इसमें जो जैव तत्व है यानि हुमस का जो कंटेंट है वो बहुत पाये जाता है इसलिए हमसे फर्टाइल सॉयल की कैटेगरी के अंदर कर रखेंगे चौती प्रकार की जो म्रदा है वो है पेड पैयोगो कल सॉयल देखें इस म्रदा समयों में समलित चिर्नोजम या काली म्रदा एक संकीन पेटी में उत्तर से ापीरी म्रदा के समानांतर विस्त है यह जैव ताइब होंज तदा चुनायुक्त है यानि प्रडखॉड सॉयल जो है प्रडखॉल के अंतर चिर्नोजम Som ँस यानि जहां जिन शेत्रों में च्रिवेनोजम मिट्टी पाए जाती है उसको हम समलित रूप से प्रेड़ो कॉल म्रदा की काटेगरी के अंतर्कत रखते हैं और यह एक प्रयरी म्रदा के समान अंतर ही उनके प्रेड़ो कॉल मिट्य के विस्तार पाए जाता है और ये मिट्टी agriculture point of view से पेड़कॉल soil बहुत important है और जो food crops का production है, wheat और दूसरे जो खाद्यानों का उत्पादन है उसके लिए काफी उप्युक्त है इस मिट्टी में, पेड़कॉल मिट्टी में हमें जैवर्श भी पाए जाते है और इसी में chestnut soil भी है, जो गहरे भूरे रंकी होते है पेड़कॉल गृप में ही आती है chestnut soil और इसी के साथ ही ये पूरा भूरी जो मृदा है, उसका विस्तार हमें देखने को मिलता है उसके बाद हम पेड़कॉल मृदा, ये तो मुख्य मृदा गृप हुए उसके बाद कुछ डैजर्टिक जो एरियाज हैं USA में, वहाँ हमें desert soil भी देखने को मिलती है विशेश रूह से कोलेरेडो का जो पठार है, जो शुशक शेत्र है वहाँ पर लेगिन जो में गृप्स हैं, वो हमारे चार है और केवल एक small pocket में हम कह सकते हैं, जहां USA में मरुस्तल ये भाग है, वहाँ पर जो desert soil हमें देखने को मिलती है और pedagal group में आपको ध्यान रखना है, जो चौथा ग्रूप है, उसमें चिर्नोजम भी आएगी, काली मिट्टी भी आएगी, chestnut soil भी आएगी